Hello everyone, I hope you all are doing well. Today I am going to tell you about nutrition. Last video में हमने बात की थी Life Processes के बारे में। अब हम बात करते हैं nutrition के बारे में और ये क्यों जरूरी है और इसके टाइप क्या हैं। The process by which organism ingest, digest and utilize nutrients for their growth and development. ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनिज्म फूड को अपने बॉडी के अंदर लेता है, उसको डाइजेस्ट करता है, मतलब उसको छोटे-छोटे पीसेस के अंदर तोड़ देता है कुछ Enzymes, केमिकल्स की हेल्प से। देन उन न्यूट्रिएंट्स को क्या करता है, यूटिलाइज करता है, यूज करता है। किस चीज के लिए? For their growth and development. वो ऑर्गेनिज्म अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, वृद्धि विकास के लिए उन न्यूट्रिएंट्स को यूज करेगा। क्यों जरूरत पड़ती है हमें nutrition की अपनी बॉडी के लिए? क्योंकि वो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं for doing any activity and for various life processes. अब वेरियस Life Processes क्या हो सकती हैं, हमारी बॉडी के अंदर भी होती रहती हैं। जैसे हम सांस लेते हैं या हमारा हार्ट है, ब्लड पंप करता है, उन्हें भी लगातार किस चीज की जरूरत पड़ती है, एनर्जी की जरूरत पड़ती है। तो हमें क्यों जरूरत होती है nutrition की? एनर्जी के लिए। How do living things get their food? Nutrition in different organism is fulfilled in different ways. अलग-अलग जीवों में अलग-अलग तरीके से उनको अपना फूड मिलता है। सभी के अपने अलग-अलग तरीके होते हैं। जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म तो क्या करते हैं, सिंपल फूड मटेरियल का यूज करते हैं। किसकी फॉर्म में? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की फॉर्म में। सिर्फ इन दो चीजों से ही क्या कर लेते हैं, वो अपना फूड प्रिपेयर कर लेते हैं। जबकि कुछ जीव ऐसे भी हैं जो कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल लेते हैं अपनी बॉडी के अंदर, और कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल ले लिया तो अब पहले क्या करेंगे, उसका ब्रेक डाउन करेंगे, मतलब उसको तोड़ा जाएगा छोटे पीसेस में। किसके मदद से? कुछ एंजाइम और केमिकल की मदद से। देन उन्हें क्या किया जाएगा, यूज किया जाएगा। एंजाइम क्या होते हैं? बायोकैटालिस्ट होते हैं, which help in break down of complex substance into simpler one. ये एक बायोकैटालिस्ट, बायो का मतलब क्या होता है, लिविंग। कैटालिस्ट का मतलब क्या है, किसी चीज को, रिएक्शन को एनहेंस करना, बढ़ाना। ये क्या करता है, उस प्रोसेस को मदद करता है जल्दी होने में। Which help in breaking down of complex substance. जो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस फूड के रूप में हमने क्या किया, बॉडी के अंदर लिया है ऑर्गेनिज्म ने, उसको ब्रोकन डाउन करने में, तोड़ने में मदद करता है सिंपल वन में। Depending on the mode of obtaining nutrition, organisms are classified as. अलग-अलग तरीके का nutrition लेने की वजह से ऑर्गेनिज्म को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक तो होते हैं ऑटोट्रॉफ, दूसरे होते हैं हेटेरोट्रॉफ। ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, ट्रॉफ वर्ड रिलेटेड होता है nutrition से। अपना nutrition अपने आप तैयार करना, अपने आप बनाना। इस कैटेगरी के अंदर मेनली दो ऑर्गेनिज्म आते हैं, एक तो प्लांट और कुछ बैक्टीरिया और वी कैन से एल्गी। ये सभी क्या होते हैं, ऑटोट्रॉफ होते हैं, जो फूड प्रिपेयर करते हैं।
जैसे प्लांट क्या करते हैं, ये रूट के थ्रू क्या करेंगे, पानी को एब्जॉर्ब करेंगे और दूसरी तरफ से ये क्या करेंगे, एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड को लेंगे। और थर्ड सोर्स क्या है, सनलाइट की प्रेजेंस में। इन तीनों चीजों से ही क्या करते हैं, अपना फूड प्रिपेयर करते हैं। किसकी फॉर्म में, शुगर की फॉर्म में। मेनली कौन सी फॉर्म होती है, ग्लूकोज। तो क्वेश्चन आ सकता है कि किसकी फॉर्म में कौन सी शुगर फॉर्म करते हैं प्लांट फूड के रूप में, ग्लूकोज। और तीन चीजें, रॉ मटेरियल, कच्ची सामग्री क्या क्या यूज की प्लांट ने, ये क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सा ऐसा रॉ मटेरियल है, कच्ची सामग्री कौन सी है जिसका यूज किया पौधे ने खाना बनाने के लिए। तो पहली तो क्या है, सनलाइट, दूसरी क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और थर्ड क्या है, वाटर। इन तीनों चीजों से इसने क्या किया, फूड प्रिपेयर किया। लेकिन क्या इन तीनों चीजों से ही काम चल गया या इसकी बॉडी के अंदर कुछ और भी था? इसकी बॉडी में जो ये ग्रीन कलर है इसकी बॉडी का मेनली, वो होता है Chlorophyll की वजह से। अभी हम थोड़ी देर में बात करेंगे उसके बारे में क्या होता है Chlorophyll, Chloroplast, जिसकी मदद से इन तीनों का यूज करके वो क्या करता है, अपना फूड प्रिपेयर करता है। देन बात करते हैं Heterotrophs की। Heterotrophs क्या होते हैं? Heterotrophs ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो अपने फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर डिपेंड हो, खुद अपना फूड प्रिपेयर नहीं कर सकते। तो यहाँ पर कुछ एनिमल्स हैं, ह्यूमन हैं, कुछ फंजाई हैं, प्रोटिस्ट हैं, वो सब अपने फूड के लिए किसके ऊपर डिपेंड हैं? डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्लांट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्यों बोला है? हमने लास्ट चैप्टर में बात की थी फूड चेन के पढ़ते टाइम, टाइम पे कि कोई भी है, जैसे लॉयन है, ये ऑर्गेनिज्म है, ये किसके ऊपर डिपेंड करता है फूड के लिए? डियर के ऊपर, रैबिट के ऊपर। और रैबिट किसके ऊपर डिपेंड करता है? प्लांट्स के ऊपर या ट्रीज के ऊपर, घास वगैरह खाता है। लेकिन लॉयन किसके ऊपर डिपेंड है? रैबिट या फिर डियर के ऊपर डिपेंड है। और रैबिट किसके ऊपर डिपेंड है अपने फूड के लिए? प्लांट के ऊपर। तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसके लिए फूड का सोर्स कौन होगा? प्लांट होंगे, क्योंकि प्लांट जब तक इसको फूड नहीं प्रोवाइड करेंगे, एनर्जी नहीं देंगे बीच, बीच वाले ऑर्गेनिज्म को, तब तक लॉयन को भी फूड नहीं मिलेगा। तो ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली किन के ऊपर डिपेंड होते हैं? हेटरोट्रॉफ Autotroph के ऊपर डिपेंड होते हैं अपने फूड के लिए। अब हम बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक nutrition में और हेटरोट्रॉफिक nutrition में डिफरेंस क्या होता है। इसमें मेनली आते हैं ग्रीन प्लांट जो सिंथेसाइज करते हैं। सिंथेसाइज का मतलब क्या होता है? बनाना, खुद ब खुद तैयार करना। क्या? Their food from inorganic substance. हमने इनऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या क्या देखे थे? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, किसके प्रेजेंस में? सनलाइट की प्रेजेंस में अपना फूड प्रिपेयर करेंगे। अब एक दूसरी टर्म आती है Chlorophyll.
इन्हें जरूरत पड़ती है Chlorophyll की। Chlorophyll की प्रेजेंस में क्या करेंगे, ये अपना food प्रिपेयर करेंगे। मतलब ये क्या है, एक ऐसा सब्सटेंस है जो सिर्फ ग्रीन प्लांट्स में है और इसी की मदद से इजिली प्लांट क्या कर पाते हैं, अपना food प्रिपेयर कर पाते हैं। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जब हम हेटरोट्रॉफिक nutrition की बात करते हैं तो इसमें ऑर्गेनिज्म डिपेंड करते हैं प्लांट्स के ऊपर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली अपने food के लिए, और इनको जरूरत नहीं होती Chlorophyll की और इनकी बॉडी में ही नहीं होता Chlorophyll, तभी तो ये अपना food प्रिपेयर नहीं कर पा रहे हैं खुद ब खुद। इसीलिए हमारे पास एक सबसे मेन पॉइंट क्या है कि पौधों में ऐसी क्या चीज होती है जिसकी वजह से अपना food प्रिपेयर इजिली कर लेते हैं, उनकी बॉडी में Chlorophyll होता है। All green plants and certain bacteria, ये सभी क्या हैं, ऑटोट्रॉफिक nutrition करते हैं। और हेटरोट्रॉफिक nutrition के अंदर मेनली कौन आते हैं, all animals, fungi, protist and human beings. अब हम बात करते हैं ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म की कि वो अपना food कैसे प्रिपेयर करते हैं। वो अपना food photosynthesis के प्रोसेस की मदद से करते हैं। Photosynthesis ये बहुत जरूरी प्रोसेस है अपना food प्रिपेयर करने के लिए Autotrophs को। Photosynthesis की मतलब क्या होता है, फोटो का मतलब होता है लाइट, सिंथेसिस का मतलब होता है प्रिपेयर करना। लाइट की प्रेजेंस में अपना food प्रिपेयर करना। कौन प्रिपेयर करते हैं, अब तो हमें ये पता चल गया है कि मेनली प्लांट्स हैं जो अपना food प्रिपेयर करते हैं photosynthesis की प्रोसेस की मदद से। ये क्या है, प्रोसेस है। इस प्रोसेस में क्या होता है, प्रोडक्शन होता है, बनता है। क्या बनता है, food. किससे, फ्रॉम कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर। किसकी प्रेजेंस में, सनलाइट और Chlorophyll की प्रेजेंस में। आई होप आप लोगों को ये डेफिनेशन समझ में आई हो कि photosynthesis क्या है। ये प्रोडक्शन करवाती है food का, भोजन तैयार करवाती है। ये ऐसी प्रक्रिया है किसमें, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर की मदद से। किसके प्रेजेंस में, सनलाइट और Chlorophyll, इन दोनों की प्रेजेंस में, उपस्थिति में क्या करती हैं, भोजन तैयार करवाती हैं, खुद के लिए भी और दूसरे ऑर्गेनिज्म के लिए भी। कैसे कैसे क्या क्या इवेंट्स होते हैं, कैसे ये प्रोसेस होती है स्टेप बाय स्टेप photosynthesis की। तो सबसे पहले क्या स्टेप होता है कि ये मेनली ग्रीन प्लांट्स में है, तो क्या करेंगे, सनलाइट की प्रेजेंस में सनलाइट से क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी, लाइट एनर्जी मिलेगी। उसके साथ साथ क्या होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड के जो मॉलिक्यूल हैं उन्हें क्या कर लिया जाएगा, अंदर की तरफ एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। और इनका यूज करके धीरे धीरे इनके अंदर ऐसा क्या होता है, अभी हमने बात की थी Chlorophyll होता है, लेकिन Chlorophyll होता कहाँ है? Chlorophyll Chloroplast नाम की क्या होती है, ऑर्गनली प्रेजेंट होती है। जैसे एनिमल सेल, प्लांट सेल हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी, और Chloroplast के बारे में भी पढ़ा था कि ये सेल ऑर्गनली है, प्लांट्स में मिलती है।
इसके अंदर क्या होता है? Chlorophyll भरा होता है, Chlorophyll प्रेजेंट होता है। किसके अंदर? Chloroplast के अंदर। लीफ है कोई भी, लीफ के अंदर क्या होते हैं? बहुत सारे Chloroplast होते हैं। Chloroplast ऑर्गनली के अंदर Chlorophyll एक ग्रीन पिगमेंट भरा होता है। Chloroplast क्या है? साइट है photosynthesis की, जहां पर photosynthesis होती है लीफ के अंदर, क्योंकि इसके अंदर क्या है? Chlorophyll भरा हुआ है। सबसे पहला स्टेप क्या होगा? Chlorophyll एब्जॉर्ब लाइट एनर्जी। सबसे पहले ये लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा, देन लाइट एनर्जी को कन्वर्ट कर देंगे केमिकल एनर्जी के अंदर। ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप है। देन वाटर मॉलिक्यूल्स को स्प्लिट किया जाएगा, तोड़ दिया जाएगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर। उसके बाद क्या होगा? Carbon dioxide convert into starch और वी कैन से ग्लूकोज, जो कि एक क्या है? food की एक फॉर्म है। देन उसके बाद हम बात करते हैं कि ये जो गैस हैं कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह, वो एंटर कैसे करते हैं लीफ के अंदर। Stomata नाम की चीज प्रेजेंट होती है। Stomata क्या होते हैं? स्पेशलाइज्ड पोर होते हैं, छिद्र बने होते हैं लीफ सरफेस में। मेनली कहाँ होते हैं? लीफ सरफेस पे। And mean for exchange of gases, वहां पर क्या होता है? मेनली गैसेस एक्सचेंज होता है और एक ट्रांसपीरेशन की प्रोसेस होती है जो हम आगे चैप्टर में पढ़ेंगे। उस प्रोसेस के लिए Stomata क्या होता है? साइट प्रोवाइड करवाता है। Photosynthesis की जो ये प्रोसेस हमने पढ़ी है कि वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड कन्वर्ट हो जाती है धीरे धीरे ग्लूकोज में, वो कैसे होता है? इसके लिए एक रिएक्शन होती है, carbon dioxide plus water molecule, ये क्या होंगे? Chlorophyll और सनलाइट की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे? C six H twelve O six, जो कि किसका फॉर्मूला है? ग्लूकोज का फॉर्मूला है, उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे। साथ के साथ यहां से क्या रिलीज हो जाएगी? ऑक्सीजन गैस है वो रिलीज हो जाएगी। आई होप आप लोगों को ये समझ में आया हो। Thank you so much.